हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं jp singh और आप देख रहे हैं chemistry guru G channel. अब हम शुरू करेंगे अपना B.Sc second year inorganic chemistry unit 2। और यूनिट 2 जो हमारी वो है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। इसमें जो हमारा आज का टॉपिक है वो है हमारा चिलेट और सिडविक इलेक्ट्रॉनिक इंटरप्रिटेशन या EAN rule. चलिए अब हम शुरू करते हैं अपनी आज की ये वाली थ्योरी चिलेट। सबसे पहले हम चिलेट पढ़ेंगे, चिलेट क्या होते हैं, ठीक है। चलिएगा, मैं आपको प्यार से इसकी हिंदी समझाता हुआ चलूँगा, आप इसे ध्यान से समझिएगा। तो चिलेट क्या होते हैं यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा जब आप इसे शुरू से ही समझते हुए चलेंगे। तो यहाँ सबसे शुरू में हमने लिखा हुआ है the term of chelates is taken from the Greek word. जो चिलेट टर्म है वो कहाँ से ली गई है, वो ली गई है ग्रीक वर्ड से, ठीक है, डब्ल्यू आर डी, ठीक है, ग्रीक वर्ड से ली गई है। और जो है क्या, चीला, ठीक है, चीला एक ग्रीक वर्ड है जिससे हमने शब्द लिया हुआ है चिलेट्स, ठीक है। It means crab कला, जिसका मतलब क्या होता है, जिसका मतलब होता है क्रैब कला, ठीक है, अर्थात केकड़े का पंजा। यहाँ से अब आप आगे पढ़ेंगे इसमें, दिस एनालॉजी इज बिकॉज, इसकी, इसका जो कारण है, इसकी जो अवधारणा है वो क्यों होती है, दिस एनालॉजी इज बिकॉज, क्योंकि both the claw and ligand may hold an object, ठीक है, क्ला भी जो केकड़ा है वो भी और जो लिगेंड है वो भी होल्ड पकड़ लेते हैं एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट को through more than one point of attachment, एक से अधिक पॉइंट से जुड़ जाते हैं, ठीक है। जो क्रेब कला है, जो क्रेब है, जो केकड़ा है वह भी, और जो हमारे पास में लिगेंड है वे भी क्या काम करते हैं, ऑब्जेक्ट से एक से अधिक पॉइंट से जुड़ जाते हैं, ठीक है। और तो जिस कारण हम इन्हें क्या बोल देते हैं, ऐसे कंपाउंड को चिलेट। दोबारा अगर एक बार फिर समझना चाहते हैं, एक बार फिर से समझिएगा। The term of chelates is taken from the Greek word. जो टर्म है चिलेट्स की वो ग्रीक वर्ड से ली गई है, और ग्रीक वर्ड वो कौन सा है, वो ग्रीक वर्ड चीला है। इट मीन्स क्रेब कला, इसका मतलब क्या होता है, केकड़े का पंजा, क्रेब्स कला होता है। दिस एनालॉजी इज बिकॉज, ये एनालॉजी है क्योंकि both of claw and ligand, क्योंकि दोनों के दोनों केकड़ा भी और लिगेंड भी मे होल्ड एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट को through more than one point of attachment, एक से अधिक पॉइंट से, एक से अधिक जगह से जकड़ लेते हैं या पकड़ लेते हैं, ठीक है। दो वैज्ञानिक का नाम यहाँ हमारे पास में आया हुआ है, एक का नाम है सी टी मॉर्गन और दूसरे का नाम है ड्रू। तो इन्होंने प्रपोज किया था द टर्म ऑफ चिलेट्स, इन्होंने चिलेट को प्रपोज किया था, ठीक है।
From those cyclic structures which are formed by combination of metal atom with organic and inorganic molecules, the ring such complex are called chelate ring and the phenomena is called chelation. ठीक है, इन्होंने समझाया था कि जो चिलेट्स होते हैं इनका क्या होता है, कोई ये कोई साइक्लिक संरचना वाले यौगिक होते हैं, which are form जो बनते हैं by the combination of metal atom, जो बनते हैं काय से, मेटल एटम से, with combination with combine metal atom with organic and inorganic molecules. ठीक है, जो कॉम्बिनेशन से बनते हैं ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के। The ring, जो रिंग है हमारी सच कॉम्प्लेक्स इन कॉम्प्लेक्स की आर कॉल्ड चिलेट रिंग, वो रिंग हमारी कहलाती है चिलेट रिंग, और जो हमारा फिनोमिना वो कहलाता है हमारा चिलेशन। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगली स्लाइड में। तो जो हमारा अगला पॉइंट है वो भी इन्होंने ही समझाया हुआ है, क्या समझाया हुआ है एक बार इसे हम देख लेते हैं। The chelate ring system may be form by bidentate. जो चिलेट रिंग होती है वो कैसी हो सकती है, वो बाइडेंटेट हो सकती है, दो स्थानों से जुड़ी हुई हो सकती है, ट्राइडेंटेट तीन स्थान से भी जुड़ी हुई हो सकती है, E T C. Which has more than one point of attachment to the metal. सीधी सीधी सी बात यह है कि वो मेटल से एक से अधिक पॉइंट से जुड़ी हुई होगी। देखिए लिखा हुआ है कि which has more than one point of attachment to the metal. ठीक है, एक से अधिक पॉइंट से मेटल से जुड़े हुए होते हैं, इनमें कौन लिगेंड। हेंस यहाँ पर the cyclic compound, ये वे साइक्लिक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं, फॉर्म्ड होते हैं, बने होते हैं। वह ए मल्टीडेंटेट लिगेंड, जब एक multidentate ligand attach to one or more donor atom to the same central metal atom are chelate compound. यहाँ मैं आपको समझा देता हूँ, ये वे साइक्लिक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं जिनमें मल्टी लिगेंड होते हैं और मल्टी लिगेंड के पास होते हैं वन और मोर डोनर एटम, एक या एक से अधिक डोनर एटम, ठीक है, जो जुड़ जाते हैं सेम उसी सेंट्रल मेटल एटम से कोऑर्डिनेट बॉन्ड के द्वारा, और ये कंपाउंड कहलाते हैं हमारे चिलेट कंपाउंड। ठीक है, अब यहाँ से आगे पढ़ेंगे इसमें, इन दिस कॉम्प्लेक्स, इस कॉम्प्लेक्स में the donor atom, जो डोनर एटम होता है आर अटैच, जुड़ा होता है each other as well as the same metal. ठीक है, इन कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में जो डोनर एटम होता है वो जुड़ा हुआ होता है किससे, सेंट्रल मेटल एटम से, और जो दूसरा डोनर है वो भी उसी सेंट्रल मेटल एटम से जुड़ जाएगा, तीसरा होगा तो तीसरा भी उसी से ही जुड़ जाएगा। So that metal become a part of heterocyclic ring, और इसी कारण जो मेटल्स होती है वो क्या बना लेती है, एक हेटेरोसाइक्लिक रिंग, एक चक्रीय रिंग बना लेती है, वो भी कैसी है, एक विषम विषम चक्रीय रिंग बना लेती है। चलिए अब इसका अगला एग्जाम्पल देखते हैं, अगला पॉइंट जो है इसका वो एग्जाम्पल का उसे अब हम देख लेते हैं। इसका एग्जाम्पल हमारे पास में है यहाँ कॉपर एथिलीन डाई एमीन। ठीक है, यहाँ जो हमारे पास में एग्जाम्पल है वो हमारे पास में है कॉपर एथिलीन डाई एमीन।
ये वाला एग्जाम्पल है हमारे पास में कॉपर एथिलीन डाई एमीन का, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसकी कॉपर एथिलीन डाई एमीन की। तो ये हमारे पास में देखिए इसका स्ट्रक्चर इस टाइप से बना हुआ है। अगर हम बात करेंगे इसकी तो ये कौन सी चक्रीय रिंग है, तो ये एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये फाइव मेंबर रिंग का चिलेट हमारे पास में है। और अगर आप बात करेंगे तो इसकी चक्रीय रिंग भी देखिएगा घूम रही है, यहाँ से सी यू से शुरू हुई, एन पे गई, एन से किस पे गई, सी पे, सी से किस पे गई, दूसरे सी पे, फिर सी से एन से और एन से फिर किस पे, सी यू पे, इस टाइप से। तो ये पांच मेंबर रिंग है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो इसका जो एक एग्जाम्पल है वो कौन है, कॉपर एथिलीन डाइअमीन है। और दूसरा जो है वो निखिल डीएमजी भी इसी का ही एग्जाम्पल है, डाईमिथाइल ग्लाइक्सिन, ठीक है, ये भी इसी का ही एग्जाम्पल है, किसका, चिलेट का। इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से होती है। चलिएगा अब हम बात करते हैं इसके अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में भी हमने इसके एग्जाम्पल ही समझाए हैं, हेक्साडेंटेट लिगेंड, जैसे कि हमारे पास में होता है ई डी टी ए, ये हमारे पास में इसका एग्जाम्पल है ई डी टी ए। तो इसमें कितने डोनर एटम होते हैं, इसमें छः होते हैं, एक दो तीन चार। याद रखिएगा, पहला एक ये ऑक्सीजन, दूसरा ऑक्सीजन, तीसरा ऑक्सीजन, चौथा ऑक्सीजन, एक नाइट्रोजन, दूसरा नाइट्रोजन, तो कुल मिला के कितने होते हैं, सिक्स होते हैं। तो ये हमारे पास में कैसा है, ये हमारे पास में है हेक्साडेंटेट, ये है हेक्साडेंटेट लिगेंड, ठीक है, ये हेक्साडेंटेट लिगेंड है। और यहाँ हम प्लेटिनियम ऑक्सीलेट की भी बात कर सकते हैं, ठीक है, ये भी हमारे पास में कितना होता है, एक दो एक दो, ठीक है, यहाँ इसी के पास में कितने हैं, केवल दो ही, दो इधर हैं और दो ही इधर हैं, ठीक है। तो ये बाइडेंटेट लिगेंड होता है। तो ये भी एक प्रकार की क्या बना रहा है, विषम चक्रीय रिंग ही बना रहा है, पांच सदस्य वाली। तो ये भी एक प्रकार का क्या है, चिलेट है, जो प्लेटिनियम ऑक्सीलेट हमारे पास में कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है ये भी। समझ में अगर आपको अच्छे तरीके से आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। आपका जो बैच है वो रेगुलर चला हुआ है, कभी-कभी एक या दो दिन की छुट्टी नहीं होती है, अभी लास्ट वाले दिन हो गई थी, नहीं तो आपका बैच लगातार चल रहा है, तो आप बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा और लगातार पढ़ते रहिएगा। चलिए पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ चिलेट्स, क्या इसके कैरेक्टर होते हैं उन्हें हम पढ़ लेते हैं। They do not exhibit any property of salt, ये कोई साल्ट की प्रॉपर्टीज शो नहीं करते हैं, because central metal have valency more than one, ठीक है, क्योंकि जो सेंट्रल मेटल एटम है उसकी जो वैलेंसी वो कितनी है, एक से अधिक है। The property which are different from salt as follows, जो साल्ट से इसकी अलग अलग प्रॉपर्टीज होती हैं वे कौन सी हैं। They have, ये क्या रखते हैं भाई इनकी समझिएगा, लो मेल्टिंग पॉइंट, ये लो मेल्टिंग पॉइंट रखते हैं और क्वाइट स्टेबल और बहुत ही अधिक स्थायी होते हैं। बी पॉइंट में समझिएगा इसके, they dissolve easily in organic solvent, ये आसानी से ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में घुल जाते हैं, ठीक है। जो हमारे पास में कार्बनिक विलायक होते हैं जैसे कि बेंजीन है या कैरोसिन है, मिट्टी का तेल बोल देते हैं इसे, ऐसे में ये आसानी से घुल जाते हैं। ठीक है, the presence of heterocyclic ring is essential for the formation of chelates. और इनमें जो सबसे मेन चीज़ है वो ये है कि इनमें बनी हुई होती है क्या, हेट्रोसाइक्लिक रिंग। ठीक है, बात करेंगे इनके डी पॉइंट की। The charge on the metal is generally large. जो मेटल होता है उस पर चार्ज कैसा होता है, बड़ा होता है, अधिक चार्ज होता है। Which is responsible for attachment the lone pair of electron of donor atom. जो रेस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए, अर्थात लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए डोनर एटम से। The in the most of chelates, in most of chelate the number of atom forming the ring of the chelate is 5 और 6, but the former is more stable. ठीक है, यहाँ समझिएगा, इन्होंने कहा है इन मोस्ट ऑफ चिलेट्स की जो अधिकतर चिलेट्स होती हैं, number of atoms forming the ring, जो एटम्स रिंग बना लेते हैं उनमें चिलेट्स कैसे होते हैं, 5 मेंबर रिंग के या फिर 6 मेंबर रिंग के, मगर इनमें जो the former is more stable, मगर जो 6 मेंबर रिंग होती है वो कैसी होती है, अधिक स्थायी। चलिए बात करेंगे अब इसके अगले पॉइंट्स की। <clears throat> तो अगला पॉइंट हमारे पास में है इंपॉर्टेंस इन एनालॉजिकल chemistry. अब इनकी एनालॉजिकल chemistry में क्या समस्या है एक बार इसे भी देख लेते हैं। In N I two plus and M G two plus can be determine quantitatively by the formation of their PPT. ये अपने प्रेसिपिटेट बना देते हैं। किसमें, एनालिटिकल chemistry में अगर हम पढ़ेंगे तो जो निकिल है और जो मैग्नीशियम है ये क्या बना देते हैं, precipitate. Large number of chelating agent like E D T A या cuprum E T C can be successfully employed as indicator in different type of titration. जो भी डिफरेंट टाइप की टाइट्रेशन होती है उनमें जो ई डी टी ए है या क्यूफ्रोन है वे आराम से किसका काम कर जाते हैं, इंडिकेटर का। ठीक है, इसके बाद में हम पढ़ेंगे इसका estimation of, uh, N I using D M G. ठीक है, जो निकिल है वो किस प्रकार से निकिल डी एम जी बना देता है इसे हम पढ़ेंगे। N I salt read with D M G is straightly ammonic medium to form a red precipitate of nickel D M G. Dimethyl glyoxime बना देगा ये किसके साथ में जुड़ के, निकिल के साथ में जुड़ के, कौन, डी एम जी। ठीक है, डाइमिथाइल ग्लियोक्सिम जुड़ के बना देगा। देखिएगा इसकी रिएक्शन किस टाइप की होगी, तो इसकी जो रिएक्शन होगी वो कुछ इस टाइप की होगी जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। हम क्या लेंगे इसमें, निकिल सल्फेट लेंगे। हम क्या लेंगे इसमें, निकिल सल्फेट लेंगे एन I S O four, और इसकी रिएक्शन करा देंगे किससे, टू डीएमजी से, ठीक है, डाईमेथाइल ग्लोक्सेम से, डीएमजी से। और किसकी प्रेजेंस में कराएंगे, अमोनियम हाइड्रोक्साइड की। एक तरीके से मानिएगा ये हमने अमोनिया का सॉल्यूशन यहाँ लिया हुआ है। तो इस सॉल्यूशन को लेने से क्या बन जाएगा हमारा, एक तो ये हमारी बन जाएगी निकिल डीएमजी, एन आई डीएमजी, ये निकिल डीएमजी बनी हुई है, ये जो हमने पहले संरचना से दिखा रखी है इतनी बड़ी, एक तो ये बन जाएगी हमारी निकिल डीएमजी, और जो हमारे पास में अमोनियम हाइड्रोक्साइड था ये सल्फेट से रिएक्शन करा देगा, क्या बना देगा, अमोनियम सल्फेट। और जो एच ओ एच था हमारे पास में वो एच के साथ में जुड़ जाएगा और क्या बना देगा इस वाले, और क्या बना देगा ये हमारे पास में एच टू ओ, इस टाइप से। इन सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर, ठीक है, जब वाटर की हम सॉफ्टनिंग करेंगे तब E D T A is use a water softening as as follows. कैसे कि जब हम जो वाटर होता है, जो हार्ड वाटर होता है, उसमें अशुद्धियाँ किस किस की होती हैं, एक होती है कैल्शियम की, दूसरी किसकी होती है मैग्नीशियम की। अगर हम इसमें ई डी टी ए डाल देते हैं तो ई डी टी ए कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ में जुड़ के क्या बना लेता है, कॉम्प्लेक्स बना लेता है। कॉम्प्लेक्स बना लेगा तो कहाँ हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा, भारी होकर नीचे बैठ जाएगा, अर्थात विलयन में से पृथक हो जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा, जल कैसा हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा, जो जल की हार्डनेस है वो उसमें से निकल जाएगी। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं अपना अगला टॉपिक, सिडविक का इलेक्ट्रॉनिक इंटरप्रिटेशन या ई एन रूल। क्या था इंटरप्रिटेशन या ई एन रूल, समझते हैं इसे। Sidgwick and Lowry give the electronic interpretation of Werner theory of coordination compound. इन्होंने एक इलेक्ट्रॉनिक इंटरप्रिटेशन दिया था सिडविक ने और लोरी ने वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी का। ठीक है, अकॉर्डिंग टू डैम, इनके अनुसार primary valency result from the transfer of electrons. जो प्राइमरी वैलेंसी होती है वो परिणाम होता है किसका, इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण का, इलेक्ट्रॉनों के ट्रांसफर का। जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं तो उसका जो परिणाम होता है, उसका जो रिजल्ट होता है वो क्या होती है, वो होती है primary valency. Whereas the secondary valency, परंतु जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है result from the sharing of electron. जो दूसरी वैलेंसी होती है वो रिजल्ट किसका होती है, वो होती है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन दान दिए जाते हैं। ठीक है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का जो साझे किए जाते हैं, सॉरी जो साझे किए जाते हैं। There is a formation of electrocovalent bond, और यहाँ पर क्या बन जाता है, एक इलेक्ट्रोकोवेलेंट बॉन्ड बन जाता है in primary valency, primary valency में, एंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाता है कहाँ, सेकेंडरी वैलेंसी में। ठीक है, प्राइमरी वैलेंसी में बन जाएगा इलेक्ट्रोकोवेलेंट बॉन्ड, और जो सेकेंडरी वैलेंसी है उसमें क्या बन जाएगा हमारे पास में, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। अब अगली पॉइंट पढ़ेंगे, इसका जो अगला पॉइंट है यहाँ से पढ़ेंगे, the ligand attach with the central metal ion. जो लिगैंड होते हैं वे किससे जुड़ जाएंगे, सेंट्रल मेटल आयन से जुड़ जाएंगे। यहाँ देखिएगा, the ligand attach with central metal ion और atom which have at least one shared electron pair. जो लिगैंड होते हैं वे अटैच हो जाते हैं सेंट्रल मेटल आयन से, ठीक है, और एटम से, which have at least one shared electron pair, एक शेयर किए हुए इलेक्ट्रॉन के जोड़े के द्वारा। They found that when a ligand They found that when a ligand are attach with central metal ion they donate electron pair to the central metal ion. ठीक है, जब वे पहुँच जाते हैं या उन्हें कोई पाता है किसे, लिगेंड को, सेंट्रल मेटल आयन, या वे उससे जुड़ जाते हैं तो वे उसे डोनेट कर देते हैं एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा। The atom which donate the electron pair to the central metal ion are called donor atom. कि वह एटम जो डोनेट करता है electron pair central metal atom को, वह कहलाता है क्या, donor atom. At the central metal ion is accept the pair of electron is called accept. और जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो एक्सेप्ट कर लेता है इलेक्ट्रॉन के पेयर को और वह कहलाता है क्या, एक्सेप्टर। ठीक है, एक्सेप्टर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। चलिएगा इसके अगले पॉइंट को पढ़ते हैं। जो अगला पॉइंट हमारे पास में, यहाँ से हमने लिखा हुआ है इसमें अकॉर्डिंग टू सिडविक, सिडविक के अनुसार the bond establish between the ligand, जो बॉन्ड बना हुआ होता है ligand and central metal ion और सेंट्रल एटम आयन के बीच में इज ए कोऑर्डिनेट। वो कैसा होता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है coordinate bond. The bond form is usually represented as ligand to metal. जो बॉन्ड होता है वो कुछ इस टाइप से बना हुआ होता है कि लिगेंड टू मेटल, जो लिगेंड है उससे एरो लगा हुआ रहेगा मेटल की ओर को, विच इंडिकेट दैट, जो प्रदर्शित करता है, इंडिकेट करता है the donor ligand has donate an electron pair to the central metal ion. जो प्रेजेंट करता है कि जो डोनर है लिगेंड वो डोनेट कर रहा है एक इलेक्ट्रॉन पेयर किसे, सेंट्रल मेटल आयन को और एटम को। Hence the basis of Sidgwick concept the structure of complex is may be as present. जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, अ, रिप्रेजेंटेशन है इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर का वो कुछ इस प्रकार से है। यहाँ सीओ जुड़ा हुआ है किससे, एन एच थ्री से, इस टाइप से आप इन्हें देख सकते हैं, N H three, N H three. ठीक है, और इसमें जो यहाँ चार्ज आ रहा है कितना आ रहा है, प्लस का थ्री आ रहा है, और ये हमारे पास में ये क्या है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर है। चलिएगा बात करते हैं इसके अगले पॉइंट की। तो अगला पॉइंट है Sidgwick concept of electro effective atomic number या ई एन कॉन्सेप्ट। ये जो ई एन कॉन्सेप्ट है ये क्या है, इंपॉर्टेंट भी है, हर साल एग्जाम में आता भी है। अब आप B S C second year में है तो तैयार हो जाइएगा, एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में ई एन का मिल सकता है, ई एन रूल के ऊपर क्वेश्चन मिलते हैं, बड़े ध्यान से समझिएगा। ठीक है, आपको कुछ और यहाँ से समझ में आ जाए या ना जाए, मगर ये फॉर्मूला जरूर आपकी समझ में आना चाहिए। ये फॉर्मूला होता है ई एन बराबर होता है किसके, atomic number of metal minus oxidation number. अब ये ऑक्सीडेशन नंबर किसकी है, सेंट्रल मेटल एटम की है। ठीक है, और ये एटॉमिक नंबर भी किसका है, सेंट्रल मेटल एटम का ही है, plus total number of electrons donated by ligand. और साथ में जो जोड़ देंगे हम इसमें, लिगेंड ने अपने इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन दिए हैं दान में। ठीक है, चलिए एक मिनट इसे समझिएगा, फिर दोबारा से मैं रिपीट करूंगा, बड़े ध्यान से आप इसे समझते रहिएगा। The stability of complex compound, जो स्टेबिलिटी होती है किसकी, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की, ठीक है, the stability of complex compound was explain by the basis of E N according the Sidgwick. ठीक है, कि जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की स्टेबिलिटी होती है उसे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं ई एन एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर। ठीक है, to Sidgwick in most of complex ion, most complex ion में the E N of central metal atom become equal to atomic number of inert gas. कुछ में, कुछ कॉम्प्लेक्स आयन में जो ई एन होता है या जो ई एन का हम रूल लगाएंगे, लगाने पर जो एटम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो इक्वल हो जाता है किसके, इनर्ट गैस के। मैं आपको समझा देता हूँ। हमें जो सिडविक ने समझाया था वो ये समझाया था कि जब हम किसी में ई एन रूल लगाते हैं तो जो सेंट्रल मेटल एटम है उसका जो एटॉमिक नंबर है नेक्स्ट इनर्ट गैस के लगभग इक्वल हो जाता है, जिस कारण ये अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त कर लेते हैं और इस कंडीशन में कैसे हो जाते हैं, स्टेबल हो जाते हैं। The E N of metal in the complex compound is the sum of electron present in the metal ion and the total number of electron donated by ligand. It is represented as the formula. इन्होंने यही बताया है कि जो ई एन होता है, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर होता है, वो किसके इक्वल होता है, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इक्वल होता है atomic number of central metal atom. ठीक है, केंद्रीय परमाणु का परमाणु क्रमांक माइनस उसकी ऑक्सीकरण अवस्था, ऑक्सीडेशन नंबर या oxidation state plus total number of electron donated by ligand, और लिगैंड द्वारा दिए गए कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या। ठीक है, तो ये फॉर्मूला आपके याद हो गया होगा। परमाणु जो एटम है हमारे पास में उसका एटॉमिक नंबर माइनस उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस लिगैंड द्वारा दिए गए टोटल इलेक्ट्रॉन्स। इससे हम क्या निकाल लेंगे, ई ए एन निकाल लेंगे, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। चलिए अब कुछ का हमने निकाल भी रखा है, आप इसे यहाँ से देख लीजिएगा जिसमें बिल्कुल एकदम सही से निकलता है। अब हमें किसका निकालना था, हमें निकालना था इसका सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स थ्री प्लस का। तो इसमें जो हमारे पास में सेंट्रल मेटल है जो सी एम है वो कौन है, वो सी एम कौन है, सी ओ है। चलिए बात करेंगे तो एटॉमिक नंबर ऑफ सी ओ कितनी है, 27 है। अब हम अगर इसमें बात करेंगे इसके ऑक्सीडेशन स्टेट की तो वो कितनी है, प्लस थ्री है। और लिगैंड कितने हैं इसमें, 6 जुड़े हुए हैं। और जो एन एच थ्री है वो एक कैसा है, एन एच थ्री है एक यूनिडेंटेट लिगैंड। यूनिडेंटेट लिगैंड वे होते हैं जिनमें केवल एक ही डोनर एटम होता है और जो एक केवल क्या देता है, एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा। कितने हैं ये, 6। एक देगा एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा तो 6 कितने देंगे, 6 दूनी 12, 12 इलेक्ट्रॉन के जोड़े ये हमें देंगे। तो हम यहाँ इसमें बात करेंगे in the complex number oxidation state is कितनी है, सी ओ की प्लस थ्री है। Electronic configuration of N H three ligand equal to कितना हो जाएगा, two into six equal to twelve, हमने यहाँ निकाल के भी देख लिया है। अब हम लगाएंगे ई एन। तो ई एन रूल क्या होता है, सबसे पहले एटॉमिक नंबर रखेंगे, फिर यहाँ माइनस बीच में प्लस भी आप लगा देते हैं, यहाँ रखेंगे हम इसके ऑक्सीडेशन स्टेट और बाद में रख देंगे लिगैंड द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या या नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑफ लिगेंड, ठीक है। तो हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल कितना निकल कर आ जाएगा, 36 निकल कर आ जाएगा। जो 36 क्या है, क्रिप्टन का एटॉमिक नंबर है, ठीक है। बात करेंगे इसके और एग्जाम्पल की, जैसे हमें लिखा हुआ था कि C O N H three का six three plus, F E C N का six four minus, P T C L six two minus. इन सब में जब हम निकालेंगे ई एन रूल से तो दो में तो निकल कर आ रहा है क्रिप्टन का और एक में किसका निकल कर आ रहा है यहाँ से लास्ट में एक्स ई का, ठीक है। कितना निकल कर आ रहा है हमारे पास में इसमें 86, इस टाइप से निकल गए हमारे पास में ये आ रहा है। तो अब आप इसमें ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो के नीचे कमेंट भी कीजिएगा, इसे आप समझ सकते थे कैसे। ये हमारे पास में क्या है, एटॉमिक नंबर, इसमें से ऑक्सीडेशन स्टेट घटाना है आपको, और कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है 6, तो लिगेंड की संख्या कितनी हो जाएगी six into two, six into two, six into two बराबर कितना हो जाएगा, 12 हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। हर किसी में 12 बराबर 12 इलेक्ट्रॉन्स, फॉर्मूला लगाएंगे और निकाल देंगे। चलिए अब इससे चलते हैं आगे, बात करेंगे E N rule apply to metal carbonyl की मेटल कार्बोनिल पर ई एन रूल कैसे हम अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो जो मेटल कार्बोनिल होती है वो ई एन रूल को आल्सो ओबे करती है, पालन करती है इसका, ठीक है। Metal carbonyl also obey E N rule which can be explain by taking the following example, जिसे हम जो हमने नीचे एग्जाम्पल ले रखे हैं इनके द्वारा हम इसे समझा सकते हैं। To calculate the number of carbonyl C O attach to N I, N I से जुड़ी हुई होगी, किस टाइप से देखते हैं इसे। कार्बोनिल मतलब सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। तो हम यहाँ ले रहे हैं इसमें निकिल, हमारे पास में एन आई है, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 28 होता है। Atomic number of next inert gas, इसके जो नज़दीक की जो इनर्ट गैस होगी, नज़दीक वाली सबसे पास की, वो कितनी होगी, वो होगी क्रिप्टन। और इसका परमाणु क्रमांक, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 36 होता है, ठीक है। Number of electrons provided by the ligand 36 minus 28 equal to 8, ठीक है। अगर 36 में से 28 को हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, तो यहाँ देखिएगा जब हम 36 में से 28 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा। अब हमें निकालना है कि लिगेंड कितने जुड़ेंगे, तो हम क्या काम करेंगे, 8 को डिवाइड कर देंगे किससे, 2 से। क्यों? क्योंकि जो CO है वो एक यूनिडेंटेट लिगेंड है, अर्थात एक CO केवल 2 इलेक्ट्रॉन ही दे सकता है। तो हमारे पास में कुल इलेक्ट्रॉन हमें चाहिए कितने, 8, ठीक है, और एक कितना दे सकता है, 2, तो कितने जुड़ेंगे CO, N आई से 4 जुड़ जाएंगे, ठीक है। नंबर कितना निकल कर आ जाएगा, 4, तो दो फॉर्मूला हो जाएगा वो क्या बन जाएगा, एन आई सी ओ का होल 4 बन जाएगा। इसका एक हम और एग्जाम्पल भी साथ साथ ही देख लेते हैं।
चलिए, जो हमारे पास में एक दूसरा एग्जाम्पल है वो हमारे पास में ये है, to calculate the number of C O attach of F E, ठीक है। अब जो सी ओ है उसके नंबर एफ ई से कितने अटैच हो सकते हैं, चलिए देखिएगा नंबर कितना है एफ ई का, एटॉमिक नंबर कितना है 26 है, और जो नेक्स्ट इनर्ट गैस है वो कितना है 36। तो 36 में से 26 को सब्सट्रैक्ट कर देंगे, कितना जाएगा 10, तो 10 इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए इसे। तो एक सीओ कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड करता है 2, तो हम क्या काम करेंगे 10 को 2 से डिवाइड करेंगे, कितना जाएगा 5, तो हमारे पास में कॉम्प्लेक्स बन जाएगा एफ ई सी ओ का होल 5, ठीक है। इस टाइप से हमारा दूसरा कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। बात करेंगे इसके ऑब्जेक्शन की, तो इसके कुछ ऑब्जेक्शन भी हैं सिडविक इलेक्ट्रॉनिक इंटरप्रिटेशन के। चलिए देखते हैं इसे। Sidgwick electronic interpretation of coordination compound is not satisfactory, there are some objection which are as follows, ठीक है। इसके कुछ ऑब्जेक्शंस हैं जिन्हें ये सही से समझा नहीं पाए थे। There are some objection which are as follows, ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री, सही से सेटिस्फाई नहीं कर पाए थे। पहला पॉइंट पढ़ेंगे इसका, जो ये पॉइंट है हमारे पास में, इसे समझेंगे। There will be emulation, accumulation of negative charge on the central metal ion by the donation of electron pair from ligand, hence metal ion become negative charge with respect to ligand. इन्होंने समझाया था कि जब जो लिगेंड है वे क्या काम कर रहे हैं, वे अपना एक इलेक्ट्रॉन पेयर दे रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा डोनेट कर रहे हैं किसे, सेंट्रल मेटल एटम को, सीएम को, तो उस कारण उस पर क्या हो जाना चाहिए, सेंट्रल मेटल एटम पर नेगेटिव चार्ज आ जाना चाहिए, ठीक है। अब पढ़ेंगे इसे। इन द केस ऑफ इतना the donation, donation of electron pair from the ammonia molecules to the cobalt ion would result an accumulation of negative charge on cobalt ion will become negative charge with respect to ammonia molecules which is impossible. तो यहाँ ये इस एग्जाम्पल में आप ध्यान से समझिएगा, ये समझाया गया है कि जो एन एच थ्री मोलिक्यूल्स है वे क्या देंगे, एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दे रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, जिस कारण जो सेंट्रल मेटल एटम है उस पर क्या जाना चाहिए था, नेगेटिव चार्ज, जो कहता है इम्पॉसिबल है, नेगेटिव चार्ज नहीं आता है, ठीक है। तो एक तो इनका ये ऑब्जेक्शन था, ये कहने थे कि देगा और दे अगर इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दान देगा वो डोनेट करेगा तो सीओ पे क्या आ जाना चाहिए था, नेगेटिव चार्ज आ जाना चाहिए था, मगर ऐसा आता नहीं है। तो ये भी इनका क्या है, एक ऑब्जेक्शन है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। Thank you.